असलाम आलेकुम प्यारे बच्चों, उन्मेर है आप सब ठीक से होंगे और अपने अपने गरों में सहत्याब होंगे आज हमारी पहली ओनलाइन क्लास है और हम इससे पहले पढ़ रहे थे क्लास में मेरा गर जो कि आप सबों को पता है, ये क्लास फर्स्ट का है, क्लास फर्स्ट और तौबिक हमारा है मेरा गर आपको पढ़ना है, आप पेज नमबर 18 पे आजाए और सबक नमबर 3 है ये, सबक नमबर 3, पेज नमबर 18, लेसन नमबर 3 और हमने इससे पहले पढ़ा था, मेरा गर दो मंजिला है, गर के सामने एक बड़ा बाग है, गर में आठ कमरे है, मेरा गर अंदर और बहर से बहुत ही साफ है, हर कमरा साफ, हवादर और रंगीन है, एक कमरा बहुत बढ़ा है, इसमें महमान बैठते है, इतना हमने पढ़ा थ इससे पहले अब हमें इसके आगे पढ़ना है यहां तक मैंने आपको सुपूर में पढ़ाया था चुकि कोविड की वज़े से आप सब अब गर्मे हो इसलिए हम ऑनलाइन क्लास से सिटार्ट कर जो हैं इसके वर अब हमें इसके बाद पढ़ना है तो अपनी अपनी बुक्स निकालो और यहां से स्टार्ट करों यह पेज नमबर 18 है और सबक नमबर 3 पेज नमबर 18 एक कमरा एक कमरे में बावची खाना है इसमें अम्मा खाना बनाती है इसमें कहते हैं कि हमारे गर में एक कमरा है जिसमें बावची खाना यानिकी किचन है जिसमें अम्मा जो है यान कि एक कमरा जिसमें आप हम सब लोग सोते हैं गर में हमारा एक ही कमरा होता है एक किचन होता है एक महमानों के लिए अलग कमरा होता है और एक क्या होता है हमारे सोने के विए गर में एक गुसुल खाना है गुसुल खाना हुआ बाथरूम और्दू में हम इसको कहते हैं करते हैं इसमें रोज नहाते है जो गुसल ख कोना है उसमें हम रोज नहाते हैं हम कमरों को हर तरफ रोज साफ करते हैं हम कमरों को हर रोज साफ करते हैं जो हमारे कमरे है गर में चाहे वो किचन हो या चाहे वो महमान कमरा हो या चाहे जिसमें हम सोते हैं हम उनको रोज क्या करते हैं साफ करते हैं इतना हम आज पढ़ेंगे अब मैं आपको जोर से और एक इसके रिवजिन करवा रही मेरा गर दो मंजिला है गर के सामने एक बड़ा बाव है गर में आठ कमरे है मेरा गर अंदर और बहर से बहुत ही साफ है हर कमरा साफ हवादार और रंगीन है एक कमरा बहुत बड़ा है इसमें महमाद बैठते है एक कमरे में बावर्ची खाना है इसमें अम्मा खाना बनाती है एक कमरे में हम सोते हैं, गर में एक गुसल खाना भी है, हम रोज इसमें नहाते हैं, हम कमरों को हर रोज साफ करते हैं, आप सब इसकी गर में बहुत बार प्रैक्टिस करें, ताकि आपको कल जो हम सवालाग करेंगे, उनको करने में आपको आसानी हो जाएगी, शुक्रिया